सभी दोस्तों को नमस्कार। और चलिए दोस्तों बढ़ते हैं और Rajasthan GK के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर पढ़ते हैं जो आपकी हर प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी की दृष्टि से काफ़ी मददगार हैं, चाहे आप किसी भी परीक्षा की तैयारी क्यों न कर रहे हो। पहला प्रश्न अपना है, भपंग वाद्य यंत्र किससे बनाया जाता है? तो ये कटे हुए तुम्बे से बनाया जाता है। तो भपंग वाद्य यंत्र जो बनाया जाता है वो कटे हुए तुम्बे से बनता है जी। गींदड़ नृत्य के समय बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र का नाम बताइए। तो गींदड़ नृत्य के समय वाद्य यंत्र जो बजाया जाता है उसका नाम है नगाड़ा। और ये शेखावाटी अंचल में बहुतायत रूप में गींदड़ नृत्य खेला जाता है और नगाड़ा बजाया जाता है होली के दिनों में। एक अंगुली से बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र का नाम बताइए। एक अंगुली से तंदूरा है, वो एक अंगुली से बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र है। तो एक अंगुली से बजाया जाने वाला वाद्य यंत्र कौन सा है? तंदूरा है। कालबेलिया द्वारा बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र का नाम बताइए। कालबेलिए कौन से वाद्य यंत्र को बजाते हैं? तो वो पुंगी बजाते हैं। कालबेलियों द्वारा बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र का नाम क्या है? पुंगी है। अगला क्वेश्चन है, सींग से बनाए जाने वाले वाद्य यंत्र का नाम बताइए। सींग से, ये सींग हो गया है, सींग होता कायदे से, तो सींग से बनाए जाने वाले वाद्य यंत्र का नाम है सिंगी, सिंगी, ठीक है। कमायचा वाद्य यंत्र में कितने तार होते हैं? कमायचा वाद्य यंत्र में कितने तार होते हैं? सोलह तार होते हैं कमायचा वाद्य यंत्र में। कितने तार होते हैं? सोलह तार। बपंग किससे बनाया जाता है? बपंग कद्दू से बनाया जाता है। तो बपंग किससे बनाया जाता है? कद्दू से। बांकिया वाद्य यंत्र किससे बनाया जाता है? पीपल की लकड़ी से बनाया जाता है बांकिया वाद्य यंत्र, पीपल की लकड़ी से। साधु समाज का वाद्य यंत्र किसे माना जाता है? नागफणी को माना जाता है साधु समाज का वाद्य यंत्र, नागफणी को। नवरात्रि के समय गाथा गीत गाते समय कौन सा वाद्य यंत्र बताया ब, बजाया जाता है? तो नवरात्रि के समय गाथा गीत गाते समय कौन सा वाद्य यंत्र बजाया जाता है? ढाक वाद्य यंत्र बजाया जाता है। नवरात्रि के समय गाथा गीत गाते समय ढाक वाद्य यंत्र बजाया जाता है। अगला है, मोरचंग वाद्य यंत्र को किससे बनाया जाता है? लोहे से बनाया जाता है मोरचंग वाद्य यंत्र को। किससे? लोहे से।
रमझोल वाद्य यंत्र कहाँ पर मुख्य रूप से बजाया जाता है? रमझोल वाद्य यंत्र कहाँ पर मुख्य रूप से बजाया जाता है? जालोर और बाड़मेर में मुख्य रूप से बजाया जाता है रमझोल, जालोर बाड़मेर में। नेक्स्ट है, खड़ताल किसकी लकड़ी से बनाया जाता है? खैर की लकड़ी से बनाया जाता है खड़ताल। तो खड़ताल किसकी लकड़ी से बनाया जाता है? खैर की लकड़ी से बनाया जाता है। मिट्टी का बना हुआ वाद्य यंत्र कौन सा होता है? माटे। मिट्टी का बना हुआ वाद्य यंत्र कौन सा है? माटे है। राजस्थान का कुल क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। तो राजस्थान का कुल क्षेत्र है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है राजस्थान का कुल क्षेत्रफल। राजस्थान का क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। तो राजस्थान का क्षेत्रफल है वो देश के क्षेत्रफल का दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। राजस्थान को मरुकांतार किसने कहा था? वाल्मीकि जी ने राजस्थान को मरुकांतार कांतर कहा था। मरुकांतर किसने कहा था? वाल्मीकि जी ने। ऋग्वेद में राजस्थान का क्या नाम था? ब्रह्मव्रत नाम था ऋग्वेद में राजस्थान का। तो ऋग्वेद में राजस्थान का क्या नाम था? ब्रह्मव्रत नाम था राजस्थान का। चलिए नेक्स्ट, राजस्थान शब्द का प्राचीनतम उपयोग राजस्थाना यादित्य किस शिलालेख में मिलता है? राजस्थान शब्द का प्राचीनतम उपयोग राजस्थाना नियादित्य किस शिलालेख में मिलता है? तो ये बसंतगढ़ सिरोही शिलालेख में मिलता है और विक्रम संवत छह सौ बयासी में इसको उत्कीर्ण किया गया था। तो राजस्थान शब्द का प्राचीनतम उपयोग राजस्थाना नियादित्य बसंतगढ़ सिरोही शिलालेख में मिलता है और विक्रम संवत छह सौ बयासी में उत्कीर्ण करवाया गया था। राजस्थान को राजपूताना की संज्ञा किसने दी? जॉर्ज थॉमस ने राजस्थान को राजपूताना की संज्ञा दी थी, जॉर्ज थॉमस ने। कर्नल जेम्स टॉड ने राजस्थान को क्या कहा था? रायथान कहा था। कर्नल जेम्स टॉड ने राजस्थान को रायथान कहा था। कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का नाम बताइए। कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का नाम तो annals and antiquities of Rajasthan, annals and antiquities of Rajasthan colonel Tod की पुस्तक का नाम है एंटिक्विटीज। कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का दूसरा नाम क्या है? कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का दूसरा नाम, जो ऊपर पुस्तक है उसी का दूसरा नाम, the central and western Rajput states of India, the central and western state sorry the central and western Rajput states of India.
कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का सबसे पहले अनुवाद किसने किया? कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का सबसे पहले अनुवाद किसने किया? गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने कर्नल जेम्स टॉड की पुस्तक का सबसे पहले अनुवाद किया था। किसने? गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने। अगला है, कर्नल जेम्स टॉड किस प्रांत के पॉलिटिकल एजेंट थे? मेवाड़ उदयपुर प्रांत के। 1818 से लेकर 1821 तक ये मेवाड़ प्रांत के पॉलिटिकल एजेंट थे। घोड़े वाले बाबा के नाम से किसको जाना जाता है? कर्नल जेम्स टॉड को घोड़े वाले बाबा के नाम से जाना जाता है, कर्नल जेम्स टॉड को। बृहत राजस्थान का गठन कब हुआ? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को बृहत राजस्थान का गठन हुआ था। बृहत राजस्थान का गठन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को। राजस्थान के लिए राजस्थान नाम विधिवत रूप से कब स्वीकार किया गया? 26 जनवरी सन 1950 को राजस्थान के लिए विधिवत रूप से राजस्थान नाम स्वीकार किया गया 26 जनवरी 1950 को। राजस्थान के पहले राजप्रमुख कौन थे? महाराजा सवाई मानसिंह थे पहले राजप्रमुख। राजस्थान के पहले राजप्रमुख कौन थे? सवाई मानसिंह। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री थे राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री। तो राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री। राजस्थान में पहली बार आम चुनाव कब हुए? उन्नीस सौ बावन में राजस्थान में पहली बार आम चुनाव हुए थे। उन्नीस सौ बावन में हुए आम चुनाव के बाद राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन बने? तो हीरालाल शास्त्री थे, वो निर्वाचित नहीं थे, लेकिन उन्नीस सौ बावन में हुए आम चुनाव के बाद राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल बने थे। टीकाराम पालीवाल। राजस्थान में राजप्रमुख का पद कब समाप्त कर दिया गया और उसके स्थान पर राज्यपाल का पद सृजित किया गया? यानी राजस्थान में राजप्रमुख का पद समाप्त करके उसके स्थान पर राज्यपाल का पद कब सृजित किया गया? एक नवंबर 1956 को राजप्रमुख का पद तो समाप्त कर दिया गया और राज्यपाल का पद सृजित कर दिया गया, राज्यपाल का पद सृजित किया गया। राजस्थान के पहले राज्यपाल कौन बने? सरदार गुरुमुख निहाल सिंह राजस्थान के पहले राज्यपाल बने थे, गुरुमुख निहाल सिंह।
राजस्थान के किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? राजस्थान के किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो बांसवाड़ा जिले के मध्य से होकर कर्क रेखा गुजरती है। तो बांसवाड़ा शहर के शहर कर्क रेखा से राज्य का सर्वाधिक नजदीकी शहर है। तो बांसवाड़ा शहर है वो कर्क रेखा से राज्य का सर्वाधिक नजदीकी शहर है तथा कर्क रेखा डूंगरपुर जिले को स्पर्श करती है। तो कर्क रेखा डूंगरपुर को स्पर्श करती है और बांसवाड़ा शहर है वो कर्क रेखा से सबसे नजदीक का शहर है। ठीक है, यहाँ प्रश्न है कि राजस्थान के किस जिले से होकर कर्क रेखा गुजरती है? बीच से गुजरती है तो बांसवाड़ा से, और स्पर्श भी किसको करती है? डूंगरपुर जिले को भी स्पर्श करती है। बांसवाड़ा जिले की कौन सी तहसील से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो बांसवाड़ा जिले की कौन सी तहसील है जहां से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो कुशलगढ़ तहसील से होकर के कर्क रेखा गुजरती है, कुशलगढ़ तहसील से। राजस्थान में सूर्य की किरणें सर्वाधिक सीधी कहाँ पर पड़ती हैं? राजस्थान में सूर्य की किरणें सर्वाधिक सीधी कहाँ पर पड़ती हैं? तो दोस्तों सीधी सी बात है, कर्क रेखा बीच से गुजरती है तो बांसवाड़ा में ही जो सूर्य की किरणें हैं वो एकदम सीधी पड़ती हैं, सर्वाधिक रूप से सीधी पड़ती हैं। तो राजस्थान में सूर्य की किरणें सर्वाधिक सीधी कहाँ पर पड़ती हैं? बांसवाड़ा में पड़ती हैं। कर्क रेखा से सबसे ज़्यादा दूरी पर कौन सा जिला है? तो श्री गंगानगर है वो कर्क रेखा से राजस्थान का सबसे दूरी वाला जिला है। ठीक है, अगला है, राजस्थान में सूर्य की किरणें सर्वाधिक तिरछी कहाँ पर पड़ती हैं? श्री गंगानगर में पड़ती हैं, क्योंकि कर्क रेखा से सबसे ज़्यादा दूरी पर जिला कौन सा है? गंगानगर है, तो तिरछी जो किरणें हैं वो भी वहीं पर ही पड़ती हैं। कर्क रेखा किसे कहते हैं? कर्क रेखा तेईस डिग्री तीस उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं। तेईस डिग्री तीस उत्तरी अक्षांश को क्या कहते हैं? कर्क रेखा कहते हैं। ठीक है, याद हो गया होगा, तेईस डिग्री तीस उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कर्क रेखा तो ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। राजस्थान के पूर्व से पश्चिम चौड़ाई उत्तर से दक्षिण लंबाई में कितने किलोमीटर का अंतर है? कि राजस्थान की पूर्व से पश्चिम चौड़ाई और उत्तर से दक्षिण लंबाई में कितने किलोमीटर का अंतर है? तैंतालीस किलोमीटर का अंतर है। पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण जो लंबाई चौड़ाई है उसमें तैंतालीस किलोमीटर का क्या है? अंतर है। राजस्थान के पूर्व से पश्चिम उत्तर से दक्षिण को मिलाने वाली रेखाएं एक कहाँ पर एक दूसरे को काटती हैं? यानी कौन सा स्थान है जहाँ पर एक दूसरे को काटती है? राजस्थान के पूर्व से पश्चिम उत्तर से दक्षिण को मिलाने वाली रेखाएं कहाँ पर एक दूसरे को काटती हैं? तो ये काटती हैं दोस्तों नागौर में। नागौर में एक दूसरे के को काटती हैं।
चलिए, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? उत्तर से दक्षिण 826 किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण की लंबाई, उत्तर से दक्षिण की लंबाई है वो 826 किलोमीटर। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम लंबाई कितनी है? आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। राजस्थान की पूर्व से पश्चिम लंबाई कितनी है? आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। राजस्थान के सबसे उत्तरी छोर पर बसा हुआ गांव कौन सा है? तो राजस्थान का जो सबसे उत्तरी छोर है उस पर बसा हुआ गांव कौन सा है? तो कोणा गांव गंगानगर है। गंगानगर का कोणा गांव है सबसे उत्तर का गांव है राजस्थान का। राजस्थान के सबसे दक्षिण छोर पर बसा हुआ गांव कौन सा है? तो बोरकुंड गांव कुशलगढ़ बांसवाड़ा का है। दक्षिण छोर पर बोरकुंड गांव कुशलगढ़ बांसवाड़ा में स्थित है। बोरकुंड गांव है दक्षिण छोर पर बसा हुआ गांव बांसवाड़ा में है। राजस्थान के सबसे पूर्वी छोर पर बसा हुआ गांव कौन सा है? तो पूर्वी छोर पर बसा हुआ सिलाना गांव राजाखेड़ा धौलपुर का गांव है। तो सिलाना गांव है राजाखेड़ा तहसील धौलपुर का गांव है सिलाना गांव पूर्व में। चलिए, राजस्थान के सबसे पश्चिमी छोर पर बसा हुआ गांव कौन सा है? पश्चिमी छोर पर कटरा फतेहगढ़ सम जैसलमेर। कटरा है फतेहगढ़ तहसील, फतेहगढ़ सम तहसील जैसलमेर में है ये। राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय कहाँ पर होता है? धौलपुर जिले के सिवाना गांव में होता है, क्योंकि सबसे पहला गांव कौन सा है? वही है, तो वहां ही सबसे पहले सूर्योदय होता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे बाद, सबसे बाद कर देते हैं इसको, तो बाद सूर्य कहाँ सूर्यास्त होता है? सबसे बाद सूर्यास्त होता है कटरा गांव जैसलमेर में, क्योंकि लास्ट का गांव कौन सा है? कटरा गांव जैसलमेर है, तो वहां पर सबसे बाद सूर्यास्त होता है। राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार कितना है? अक्षांशीय विस्तार तेईस डिग्री तीन से तीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश, ये याद रखना दोस्तों, तेईस डिग्री तीन से तीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश है। तेईस डिग्री तीन, तीस डिग्री बारह उत्तरी अक्षांश। राजस्थान का देशांतर विस्तार कितना है? देशांतर विस्तार उनहत्तर डिग्री तीस से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर, उनहत्तर डिग्री तीस से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर है ये, ठीक है।
राजस्थान का प्रवेश द्वार किसको कहा जाता है? भरतपुर को राजस्थान का प्रवेश द्वार कहा जाता है। राजस्थान के सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर की ऊंचाई कितनी है? 1722 मीटर है। तो राजस्थान का जो सर्वोच्च शिखर है गुरु शिखर, उसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। राजस्थान के किस शहर को सन सिटी के नाम से जाना जाता है? सन सिटी जोधपुर को जाना जाता है सन सिटी के नाम से। तो राजस्थान का कौन सा शहर है जिसको सन सिटी के नाम से जाना जाता है? जोधपुर को। राजस्थान के किस जिले का क्षेत्रफल सर्वाधिक है? जैसलमेर का क्षेत्रफल है वो सर्वाधिक है। राजस्थान राज्य की सी-, सीमा की लंबाई कितनी है? राजस्थान राज्य की सीमा की लंबाई 5920 किलोमीटर है। टोटल लंबाई है सीमा की वो 5920 किलोमीटर है। राजस्थान में mansun वर्षा किस दिशा की तरफ बढ़ती है? तो राजस्थान में mansun वर्षा किस दिशा की तरफ बढ़ती है? दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बढ़ती है। दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर mansun, सॉरी, mansun की वर्षा बढ़ती है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। राजस्थान के किस भूभाग पर सर्वाधिक वर्षा होती है? दक्षिण पूर्व भूभाग पर। दक्षिण पूर्व भूभाग पर सर्वाधिक वर्षा होती है। ठीक है। राजस्थान के वर्तमान स्वरूप का गठन कब हुआ? 1 नवंबर 1956 को राजस्थान के वर्तमान स्वरूप का गठन हुआ था, 1 नवंबर 1956 को। गठन के समय राजस्थान में कितने जिले थे? तो जब राजस्थान का गठन हुआ उस समय राजस्थान में कितने जिले थे? 26 जिले थे राजस्थान में, उस समय 26 थे। 26वां जिला अजमेर 1 नवंबर 1956 को बना था। तो राजस्थान का जो 26वां जिला था वो 1 नवंबर 1956 को हुआ और उसी दिन राजस्थान का संपूर्ण रूप से गठन हुआ था। 27वां जिला धौलपुर 15 अप्रैल 1982 को बना था। और 27वां जिला बना कौन सा? धौलपुर 15 अप्रैल 1982 को। और 28वां जिला 12 और 10 अप्रैल 1991 को, 10 अप्रैल 1991 को बना। 29वां जिला दौसा 10 अप्रैल 1991 को ये बना था 29वां जिला। 30वां जिला बना राजसमंद और ये 10 अप्रैल 1991 को ये बना। तो 10 अप्रैल 1991 को 3 जिले बने, 12 दौसा राजसमंद। ठीक है, देख लीजिएगा, 12 30 10 अप्रैल 1991, दौसा 10 अप्रैल 1991, राजसमंद 10 अप्रैल 1991। 31वां जिला बना हनुमानगढ़ और 12 जुलाई 1994 को बना था ये, यानी 3 साल बाद हनुमानगढ़ बना 1994 को 12 जुलाई। और 32वां जिला बना करौली 19 जुलाई 1997 को।
और तैंतीसवां जिला बना प्रतापगढ़, और ये 26 जनवरी 2008 को बना था। सॉरी, यहाँ पर तैंतीसवां आएगा तो तैंतीसवां कर देता हूं मैं। तैंतीसवां जिला प्रतापगढ़ बना और ये बना था 26 जनवरी 2008 को। उड़िया का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? उड़िया का पठार, उड़िया का पठार राजस्थान के किस जिले में स्थित है? ये कई बार पूछा गया प्रश्न है, परीक्षाओं में पूछा जाता है ये प्रश्न। सिरोही में है। उड़िया का पठार कहाँ पर है? सिरोही में। राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना भाग राजस्थान रेगिस्तानी है? तो राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना भाग रेगिस्तानी है? दो तिहाई भाग क्या है? रेगिस्तानी है। राजस्थान के क्षेत्रफल का दो तिहाई भाग क्या है? रेगिस्तानी है। अगला है, थार के रेगिस्तान का कुल कितना राजस्थान में है? थार का रेगिस्तान है और उसका कुल कितना रेगिस्तान राजस्थान में है? तो अट्ठावन प्रतिशत रेगिस्तान है वो राजस्थान में है। राजस्थान का एकमात्र जीवाश्म पार्क कहाँ पर स्थित है? राजस्थान का एकमात्र जीवाश्म पार्क आकल गांव जैसलमेर में स्थित है। जैसलमेर के अंदर आकल गांव है और वहां पर जीवाश्म पार्क है। राजस्थान का सबसे निम्नतम बिंदु कौन सा है? सांबर झील जो समुद्र तल से भी नीचे है। सांबर झील है निम्नतम बिंदु जो समुद्र तल से भी क्या है? नीचे है। राजस्थान की आकृति किस प्रकार की है? विषम कोणीय चतुर्भुज के समान है राजस्थान की आकृति, विषम कोणीय चतुर्भुज के समान। कर्क रेखा राजस्थान के डूंगरपुर जिले के गांव को नजदीक से स्पर्श करती है। इस गांव को, चीखली गांव को नजदीक से क्या करती है? स्पर्श करती है। डूंगरपुर जिले का चीखली गांव है उसको नजदीक से स्पर्श करती है और बांसवाड़ा जिले के मध्य से होकर गुजरती है। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो धौलपुर है, धौलपुर जिला है सबसे पूर्वी जिला है। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई तो 1070 किलोमीटर है, जिसका नाम रेड क्लिफ रेखा है। और गंगानगर की 210 किलोमीटर लगती है, बीकानेर की एक सौ अड़सठ किलोमीटर लगती है, जैसलमेर की सबसे ज़्यादा चार सौ चौंसठ किलोमीटर लगती है और बाड़मेर की 228 किलोमीटर लगती है। तो एक नंबर पर जैसलमेर की सीमा चार सौ चौंसठ, दो नंबर पर बाड़मेर की सीमा 228 और तीन नंबर पर गंगानगर की सीमा 210 और चौथे नंबर पर बीकानेर की सीमा एक सौ अड़सठ किलोमीटर, एक हजार बहत्तर टोटल। राजस्थान की सबसे कम सीमा किस राज्य से लगती है? पंजाब से लगती है, नवासी किलोमीटर।
राजस्थान की हरियाणा से सीमा लगती है, कितनी सीमा लगती है? राजस्थान की हरियाणा से कितनी सीमा लगती है? बारह सौ बासठ किलोमीटर लगती है हरियाणा से सीमा राजस्थान की। राजस्थान की उत्तर प्रदेश से कितनी सीमा लगती है? आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है, आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर। राजस्थान की मध्य प्रदेश से कितनी सीमा लगती है? सोलह सौ किलोमीटर लगती है, सबसे ज़्यादा सोलह सौ किलोमीटर मध्य प्रदेश से। राजस्थान की गुजरात से सीमा लगती है एक हज़ार बाईस किलोमीटर लगती है, गुजरात से एक हज़ार बाईस। लूनी नदी के दूसरे नाम बताइए। तो सागरमती, लवणवती, मरुआसा, ये लूनी नदी के दूसरे नाम है। सागरमती, लवणवती और मरुआसा लूनी नदी के दूसरे नाम है। लूनी नदी की कुल लंबाई कितनी है? चार सौ पैंतालीस किलोमीटर राजस्थान में बहाव, चार सौ पैंतालीस किलोमीटर टोटल है, और राजस्थान में बहाव है इसका तीन सौ तीस किलोमीटर। तो लूनी नदी की कुल लंबाई चार सौ पचानवे, शुरू से ही गड़बड़ हो गई। लूनी नदी की कुल लंबाई चार सौ पचानवे किलोमीटर है, राजस्थान में बहाव इसका तीन सौ तीस किलोमीटर है, ठीक है ना। तो राजस्थान में बहाव तीन सौ तीस और कुल चार सौ पचानवे। पश्चिमी राजस्थान की सबसे लंबी लंबी नदी का नाम बताइए। तो पश्चिमी राजस्थान की सबसे लंबी नदी का नाम है लूनी नदी। पश्चिमी राजस्थान की सबसे लंबी नदी का नाम लूनी नदी है। पश्चिमी राजस्थान की है ये लूनी नदी, ठीक है। पश्चिमी राजस्थान की सबसे लंबी नदी का नाम लूनी नदी है, चार सौ पचानवे किलोमीटर, और राजस्थान में बहाव कितना है? कितना है? तीन सौ तीस किलोमीटर, ठीक है। पश्चिमी राजस्थान की गंगा अथवा रेगिस्तान की गंगा किसको कहा जाता है? लूनी नदी को कहा जाता है। पश्चिमी राजस्थान की गंगा अथवा रेगिस्तान की गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो लूनी नदी को कहा जाता है। पश्चिमी राजस्थान की गंगा अथवा रेगिस्तान की गंगा लूनी नदी को कहा जाता है, ठीक है जी। अगला प्रश्न है, लूनी नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? लूनी नदी का अजमेर जिले की नाग पहाड़ियां हैं, वहां से लूनी नदी निकलती है। तो लूनी नदी है, अजमेर जिला है, वहां की नाग पहाड़ी है, वहां से इसका उद्गम होता है लूनी नदी का।
आरंभ में लूनी नदी को क्या कहते हैं? आरंभ में सागरमती कहते हैं। तो आरंभ में जब ये नागपहाड़ से निकलती है तो उसको सागरमती कहते हैं, ठीक है। लूनी नदी की सहायक नदियों के नाम बताइए। तो लूनी नदी की सहायक नदी सूकड़ी, मीठड़ी, जवाई, सागी, लीलड़ी और जोजड़ी। तो लूनी नदी की सहायक नदियाँ कौन सी हैं? सूकड़ी है, मीठड़ी है, जवाई है, सागी है, लीलड़ी और जोजड़ी। तो चार में तो अड़ी नाम आ रहा है सहायक नदियों में, जवाई और सागी और जोड़ लो, सूकड़ी, मीठड़ी, लीलड़ी, जोजड़ी और जवाई और सागी। जवाई नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? जवाई नदी का तो ये पाली जिले की बाली तहसील के गोरिया गांव से ये जवाई नदी है वो उत-, उत्पन्न होती है, यानी उसका उद्गम स्थल है पाली जिले की बाली तहसील का गोरिया गांव है। जोजड़ी नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? जोजड़ी नदी का तो नागौर जिले का कोडलो गांव, इसका उद्गम स्थल अरावली पर्वतमाला नहीं है और यही एक नदी है जिसका उद्गम स्थल अरावली पर्वतमाला नहीं है। जोजड़ी नदी है, इसी का उद्गम स्थल अरावली पर्वतमाला से नहीं होता है, ठीक है ना। नागौर जिले का पोडलू गांव है, वहां से इसकी उत्पत्ति होती है, उद्गम होता है। सुकड़ी नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? पाली जिले के देसुरी गांव से ये सुकड़ी नदी है वो निकलती है। सुकड़ी नदी का उद्गम स्थान पाली जिले के देसुरी गांव से। अगला है, खारी नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? खारी नदी का सिरोही का शेर गांव है, वहां से खारी नदी निकलती है। सिरोही के शेर गांव से खारी नदी निकलती है। मीठड़ी नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है? मीठड़ी नदी का उद्गम स्थान तो ये पाली है, पाली से निकलती है मीठड़ी नदी, ठीक है। अगला है, बांडी नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है? हेमावास बांध बना हुआ है बांडी नदी पर। बांडी नदी पर हेमावास बांध है वो बना हुआ है। केमिकल रिवर के नाम से किस नदी को जाना जाता है? बांडी नदी को ना जाना जाता है केमिकल रिवर के नाम से बांडी नदी को। बांडी नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है? पाली में है बांडी नदी का उद्गम स्थान। सोम नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है? सोम नदी का, सोम नदी का उद्गम स्थान उदयपुर में ऋषभदेव के पास बिछा मेड़ा पहाड़ियों से सोम नदी का उद्गम होता है। उदयपुर में ऋषभदेव के पास बिछामेड़ा पहाड़ियों से सोम नदी का उद्गम होता है। जाखम का उद्गम स्थल कहाँ पर है? जाखम तो ये प्रतापगढ़ जिले के छोटी सादड़ी तहसील में स्थित भंवर माता की पहाड़ियों से जाखम नदी निकलती है। तो प्रतापगढ़ जिले की छोटी सादड़ी तहसील में स्थित भंवर माता की पहाड़ियां हैं, वहां से जाखम नदी है उसका उद्गम होता है।
साबरमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? साबरमती नदी का उद्गम स्थल उदयपुर जिले के कोटरा तहसील में स्थित अरावली की पहाड़ियाँ हैं। उदयपुर जिले की कोटरा तहसील है और वहाँ पर स्थित अरावली की पहाड़ियाँ, वहाँ से साबरमती नदी का उद्गम होता है। उदयपुर जिले के कोटरा तहसील में स्थित अरावली की पहाड़ियों से साबरमती नदी का उद्गम होता है। चलिए, साबरमती नदी की कुल लंबाई कितनी है? 416 किलोमीटर है। तो साबरमती नदी की कुल लंबाई कितनी है? 416 किलोमीटर है। उदयपुर की झीलों को पानी, उदयपुर की झीलों को पानी किस नदी पर राज्य की सबसे लंबी सुरंग बनाई गई? पानी पहुंचाने के लिए, उदयपुर की झीलों को पानी पहुंचाने के लिए किस नदी पर राज्य की सबसे लंबी सुरंग बनाई गई है? इस तरह से प्रश्न। उदयपुर के देवास में साबरमती नदी पर 115 किमी सुरंग बनाई गई है। तो उदयपुर की झीलों को पानी पहुंचाने के लिए साबरमती नदी पर 115 किलोमीटर सुरंग बनाई गई है उदयपुर के देवास में। ठीक है। पश्चिमी बनास का उद्गम स्थान कौन सा है? सिरोही के नया सांवरा गांव से पश्चिमी बनास का उद्गम होता है। सिरोही के नया सानवारा गांव से पश्चिम बनास का उद्गम होता है। राजस्थान के ऐसे कोई दो जिले बताइए जिनमें नदी नहीं है। बीकानेर और चूरू में कोई भी नदी नहीं है। तो ये थे राजस्थान के महत्वपूर्ण सौ प्रश्न। अगले वीडियो में और प्रश्न देखेंगे।